हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज हम बिना चीनी, बिना चाशनी, बिना गुड़ और बिना मावा के हेल्दी और टेस्टी और एनर्जी से भरपूर मिठाई बनाएंगे। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। मिठाई बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है हाफ कप मूंगफली और आधा कप नारियल। यहाँ मैंने नारियल को छील के अच्छे से धो के काट लिया है। हम एक पैन लेंगे, पैन को गर्म होने देंगे और इसमें मूंगफली डालेंगे। मूंगफली डालकर मीडियम फ्लेम पे हम इसे 1 से 2 मिनट के लिए भून लेंगे या रोस्ट कर लेंगे, जब तक मूंगफली के छिलके के ऊपर क्रैक्स ना आ जाए और मूंगफली हमारे अच्छे से क्रंची ना हो जाए, तब तक हम इसे मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे या रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली को भूनते हुए 2 मिनट हो गए हैं और ये देखिए मूंगफली के ऊपर क्रैक्स भी आ गए हैं और मूंगफली का कलर भी चेंज हो गया है। हमें इसे इतना ही भूनना है और अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे या ट्रांसफ़र कर लेंगे और हम इसे ठंडा कर लेंगे।
मूंगफली को ठंडा कर हम इसका छिलका निकाल लेंगे या रिमूव कर लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने मूंगफली का छिलका निकाल करके मूंगफली को साफ़ कर लिया है। और चलिए अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। हमें इसे दरदरा ग्राइंड करना है। और ये देखिए, यहाँ मैंने मूंगफली को ग्राइंड करके इसे एक कटोरी में निकाल लिया है। और अब हम नारियल को भी ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने नारियल को भी ग्राइंड कर लिया है। नारियल को मैंने दरदरा ग्राइंड किया है। आप इसके जगह इसे महीन ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं। और ये देखिए, यहाँ मैंने दोनों को दरदरा ग्राइंड किया है। और अब हम मिठाई बनाएंगे। मिठाई बनाने के लिए यहाँ मैंने एक पैन लिया है और पैन को गर्म होने देंगे। पैन गर्म हो गया है। हम इसमें नारियल डालेंगे। नारियल डालकर हम इसे चलाते हुए 1 से 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। इस मिठाई को हम बिना घी और बिना ऑयल के बनाएंगे और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी होता है। और ये देखिए, नारियल को यहाँ मैं कंटिन्यू चलाते हुए भून लूँगी, जिससे नारियल का मॉइस्चर या नमी सूख जाएगा और नारियल हमारे डेसिकेटेड कोकोनट के जैसा हो जाएगा।
नारियल को मीडियम फ्लेम पे भूनते हुए 2 मिनट हो गए हैं और ये देखिए नारियल हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन गया है और इसका मॉइस्चर भी
ख़त्म हो गया है और नारियल हमारे डेसिकेटेड कोकोनट जैसा हो गया है। इस टाइम पे हम गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और अब हम इसमें 2 चम्मच कंडेंस मिल्क डालेंगे। यहाँ मैंने कंडेंस मिल्क का यूज़ किया है, आप इसकी जगह चीनी या गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कंडेंस मिल्क डाल करके अगर आप बनाएंगे ये तो फटाफट मात्र 10 मिनट के अंदर बनके ये तैयार हो जाएगा। और ये देखिए कंडेंस मिल्क डालकर हम नारियल को इस तरह चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे मिला लेंगे। नारियल और कंडेंस मिल्क को यहाँ मैंने अच्छे से मिला लिया है और ये देखिए नारियल डो की तरह बन गया है। और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकाल कर नारियल को हम हल्का ठंडा होने देंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने नारियल को प्लेट में निकाल लिया है और अब हम इसे ठंडा होने देंगे। और सेम पैन में ही हम दरदरा ग्राइंड किया हुआ मूंगफली डालेंगे और थोड़े से मूंगफली पाउडर को हम बचा लेंगे।
मूंगफली के पाउडर डालकर हम इसे 15 से 20 सेकंड के लिए इस तरह चलाते हुए मिला लेंगे।
अगर आप लाइट मीठा खाते हैं तो इस मिठाई को एक बार बना के ज़रूर देखिए, सभी को बहुत पसंद आएगा। और अब हम इसमें 2 चम्मच कंडेंस मिल्क डालेंगे। कंडेंस मिल्क की जगह आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं। एक तार की चाशनी बनाकर आप इस मिठाई को बना सकते हैं। और अब हम बादाम के पाउडर को कंडेंस मिल्क में अच्छे से मिला लेंगे और इस टाइम पे भी गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। आप गैस का फ्लेम हाई ना करें, नहीं तो हमारे सारे इंग्रेडिएंट जल सकते हैं। मूंगफली का पाउडर और कंडेंस मिल्क अच्छी तरह से मिल गया है और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे पैन में अच्छे से मिला लेंगे। और ये देखिए यहाँ मूंगफली डो की तरह बन गया है और पैन भी छोड़ रहा है। और अब हम इसे भी एक दूसरे प्लेट में निकाल कर ठंडा होने देंगे।
और अब हम एक प्लेट लेंगे और मिठाई बनाने के लिए नारियल और बादाम का मिक्सचर लेंगे। मिठाई बनाने के लिए हम बादाम का थोड़ा सा डो लेंगे। डो लेकर हम इसे हाथ पे अच्छी तरह से गोल घुमाते हुए छोटा सा बॉल बना लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने बॉल बना के तैयार कर लिया है। और अब हम नारियल का मिक्सचर लेंगे और इसे इस तरह गोल घुमाते हुए इसका भी बॉल बना लेंगे। बॉल बनाकर दूसरे हाथ पर हम इसे इस तरह फैला लेंगे और बादाम के बनाए हुए बॉल को नारियल में डालकर हम इसे अच्छी तरह से ऊपर से कवर कर लेंगे और इसे मिठाई या लड्डू का शेप देंगे। और अब हम इसे इस तरह गोल घुमाते हुए बॉल का शेप देंगे। और ये देखिए नारियल और बादाम का हमारा मिठाई या लड्डू बनके तैयार हो गया है। और ये देखिए ये बिल्कुल रश कदम मिठाई की तरह दिख रहा है। और सेम तरीके से हम और भी लड्डू बना लेंगे। सेम तरीके से हम और एक लड्डू बना लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैं एक और लड्डू आपको बना के दिखाती हूँ। इस तरह का मिठाई आप घर पे पहले से भी व्रत या फेस्टिवल के लिए बना के रख सकते हैं। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके एक सप्ताह के लिए रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा।
ये मिठाई आप इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल ही मक्खन की तरह मुंह में घुल जाएगा। और ये देखिए हमारा दूसरा मिठाई भी बनके तैयार हो गया है। और चलिए अब मैं आपको एक और अलग तरीके से मिठाई बनाना सिखाती हूँ। और सबसे पहले हम बादाम का मिक्सचर लेंगे और इसे इस तरह गोल घुमाते हुए बॉल का शेप देंगे और इसे हाथ पे अब हम इसे इस तरह फैला लेंगे और इसके बीच में थोड़े से नारियल का मिक्सचर डालेंगे और मिक्सचर डालकर हम इसे बादाम के डो से अच्छी तरह से पैक कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने बादाम का भी डो से मिठाई बना लिया है और इसे इस तरह गोल घुमाते हुए राउंड या बॉल का शेप देंगे। और अब हम इस मिठाई को बचे हुए बादाम के पाउडर में डालकर हम इसे इस तरह गोल घुमा लेंगे। और ये देखिए बादाम के पाउडर से हमारा मिठाई बिल्कुल अच्छी तरह से कोट हो गया है। और ये देखिए बादाम का भी मिठाई हमारा बनके तैयार हो गया है। हम सेम तरीके से एक और बना लेंगे। आपको जो तरीका अच्छा और इजी लगे आप उस तरीके से मिठाई बना सकते हैं। और आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। और आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और ये देखिए यहाँ मैंने दूसरा मिठाई भी बना के तैयार कर लिया है। और सेम तरीके से हम सारे मिठाई बना के तैयार कर लेंगे। और अब हम चलिए इसे प्लेट में सर्व कर लेंगे। इस मिठाई को आप सिर्फ नारियल या सिर्फ मूंगफली से भी बना सकते हैं। जब भी आपके घर में मेहमान आ जाए और आपको इंस्टेंट मिठाई बनाना हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपके घर पे जो भी इंग्रेडिएंट इजीली अवेलेबल हो आप उस इंग्रेडिएंट से इजीली और मिनटों में घर में मिठाई बना के तैयार कर सकते हैं और आपके मेहमान भी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने इसे सर्व कर लिया है। आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में।